तो मैंने एक तो फर्स्ट बात तो बताई थी rules की तो आपको rules तो समझ में आगए rule one, rule two और rule three जिसमें एक था आज का allowance, future का dis allowance एक तो ये rule था, दूसरा था आज का dis allowance future का allowance तीसरा था आज का allowance या dis allowance future का nil ये permanent difference थे और ये थे timing differences ठीक है मैंने दूसरी बात आपके साथ कल क्या बताई थी मैंने कई बाते बताई थी लेकिन आपको practically application बता रहा हूँ मैंने कहा था हम deferred tax की calculation कैसे करेंगे तो बेटा deferred tax की calculation करेंगे हम permanent difference into rate of tax permanent difference into rate of tax बोलो मैंने ठीक बोला या गलत बोला very good सब बच्चे ने कहा सर क्या सुबह सुबह दिमाग खराब कर रहे हो यह है timing difference into rate of tax हम इसके उपर calculation करते है इसका मदब timing difference into rate of tax पर हम deferred tax को calculate करेंगे यह rate of tax कोन सावाला होगा क्या यह future का rate होगा या current का rate होगा क्या यह future का rate होगा या current का rate होगा तो भाई बताओ जरा फटा फट से तो this will be not future rate this will be the current rate ठीक है एक बात हाला कि वो query आई थी मैंने उस समय ignore कर दी थी कल नहीं बताई मैंने वो query का answer क्या मैं revise करते करते एक query ध्यान आ गई है वो query का answer दे सकता हूँ वो person पूछी थी आपने मैं आज उसका जवाब दे रहा हूँ कल ध्यान नहीं रहा मुझको उस बारें बात करना मुझे ये बताओ यहां एक timing difference है जिसके अंदर कोई चीज डिस अलाओ हो गई है और यहां पर future में इधर अलाओ होगी कई साल बाद अलाओ होगी मुझे ये बताओ आज जो 10,000 डिस अलाओ हुआ है जब यहां अलाओ होगा तो आपने ये कहा था ना कि इसके उपर हमें क्या करना चाहिए इसका time value of money लेनी चाहिए इस पर question पूछा था कि सार इसके उपर तो time value of money लेनी चाहिए जिस पर मैंने क्या जवाब दिया था कि हमारा standard time value of money अलाओ नहीं करता है रेट भी future का लेता तो तो time value of money लगाता ना क्योंकि मैं future के rate को present value पर लाता पर हमने जुगाड क्या लगाया कि हमने का छोड़ो जंजट की बाते हैं हम future rate लेंगे ही नहीं हम इसी पर आज ही create कर देंगे आज के rate से तो क्या ये जो आज निकलेगी ये today's fair value निकलेगी क्या आज ही की fair value निकलेगी क्योंकि आप आज ही उसकी fair value निकाल रहे हैं जब आज ही की fair value निकलेगी तो time value of money का concept अपने आप खतम हो गया समझ में आई बात उसे क्यों हमारे standard ने मना कर रखा है हला कि for the timing अगर आप अपने पास exam की बात करते हैं तो आपने discounting नहीं करनी होती है और हम current rate लेते हैं इससे आपकी दो क्वेरी खतम होनी चाहिए why current rates बताओ जड़ा why current rate जब tax advantage future की है तो why current rate जब तुम बोल रहे हैं future का disallowance है तो फिर current rate क्यों क्योंकि हम time value money को ignore करना चाहते हैं और आज की fair value निकाल रहे हैं इसलिए आज का rate ले रहे हैं इसका मतब इसकी वज़ाई ये है और time value money नहीं लिया इसलिए तो concept डोनों एक है जील कहरा है today's fair value can differ with the future value जील आपने जो बात करी है बिलकुल ton a ton बिलकुल correct करी है लेकिन मैं आपको जील बताना चाहता हूँ एक बात हम उस area में जाएंगे नहीं पर तुमने जिस खिड़की को देखकर काया कि सार उस गली में क्या है उस गली के अंदर आगे है हमें अपने defer tax assets को review, recalculate, reassess, revalue हर साल करना पड़ता है जो मैंने आपको नहीं बताया है इसका मतलब आप जब CA final में आएंगे तो जो आप defer tax बना देते हैं आप हर साल उसको revalue करते हैं आप हर साल उसकी value में बदलाव करते हैं बात समझ में आती है और उसका भी effect penal में डालते हैं तो चुकि आप छोटे बच्चे हैं अभी आपकी डाड़ी भी ठीक से नहीं आई है बीच में इसमें खाली रह जाती है इसलिए आपको उन्होंने defer tax के उपर बाकी बाते नहीं बताई हैं ठीके ना तो इसलिए हम ऐसा करेंगे ठीके तो हमने कहा यह defer tax है मुझे मैंने एक और भी बात बताई थी वो बताई थी मैंने general entry फड़ा फट से बताओ general entry क्या होगी जल्दी से बताईए general entry क्या होगी asset को बनाने अब मैं यह नहीं कह सकता कि कौन सी entry आपके exam में आएगी भई वो कौन कौन सी हो सकती है फड़ा फट से बताओ या तो creation की हो सकती है reversal की हो सकती है तो चार entry आपनती है asset के creation की फड़ा फट से बताओ क्या बनेंगे asset के creation की DTA to P&L reversal की P&L to DTA DTL की P&L to DTL DTL to P&L ओ माइ गाड गाना बन गया यह तो मुझे यह बताओ यह सारे के सारे P&L कहां जाते है यह P&L अकाउंट में जाते है आहाहा यह P&L अकाउंट में जाते है और जो यह DTA है या जो DTL है यह कहां जाते है यह balance sheet में जाते है balance sheet में हमेशा हमेशा यह कहां जाएंगे ये non current में ही जाएंगे क्या आपका लग रहा है मुझे लग रहा है कि भाई साब ये DTA तो within 12 month realize हो जाएगा जैसे 43 भी bonus की deduction बताओ क्या within 12 month नहीं मिल जाएगी बहिए इस साल का bonus डिसला हो गया तो अगले 12 महीने में return भर दोगे तो deduction ले लोगे तुम तो क्या आपको नहीं लगता within 12 month है तो ये current होना चाहिए लेकिन हमने का दिमाग लगाना कर दो बंद आपके standard ने कहा इन्हें हमेशा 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 क्या लेना है non current लेना है first वाले में DTA होना चाहिए first वाले में DTA होना चाहिए मतलब क्या DTA DTA DTL DTL कहां गलत लिख दिया भाई मैंने DTA asset का creation DTA to panel asset का reversal PNL to DTA liability का creation PNL to DTL reversal DTA नालाइक सब कुछ ठीक है जबरदस्ती गलती लिख दिया चलिए हमने आपको और भी कुछ बाते बताई थी हमने आपको और भी कुछ बताई थी वो ये बताई थी कि हमें current tax कैसे निकालना है तो मैंने कहा current tax में दो तरह के cases हो सकते हैं सिरफ regular वाला या two computation वाला अब हमें नहीं पता आपको कौन सा सवाल institute पूछ लेता है regular वाला या two computation वाला two computation वाले का नाम क्या था इसका नाम था minimum alternate tax और आप लोग इसको किस रूप से पढ़ चुके हैं आप AMT के रूप से पढ़ चुके हैं तो मैंने कहा जब आप regular निकालते हैं तो फटा-फट से terms को ठीक से बताना हम PBT में क्या adjustments करते हैं हम इसमें कुछ allowance और dis allowance करते हैं जो TD हैं कुछ allowance या dis allowance करते हैं जो PD हैं और फिर क्या मिलता है मुझको फटा-फट से बताओ फिर मुझे मिलता है taxable income और taxable income पर हम क्या करते हैं regular tax लगाते हैं इस पर हम क्या लगाते हैं इस पर हम regular tax rate लगाते हैं और इसके अंदर जो tax आता वही tax हमारा क्या बन जाता है उसे हम बोलते हैं current tax वही हमारा current tax होता है मैंने आपको याद हो तो बताया था कि taxable income के साथ आप set up कर सकते हैं बताओ क्या set up कर सकते हैं कोई brought forward loss अगर कोई losses brought forward है तो आप उनको set up कर सकते हैं एक सवाल मैंने करके भी दिखाया था ये बताओ क्या इन में से किस चीज़ से जन्म होता है फड़ा फट से बताओ इधर से ही तो जन्म होता है defer tax का इसका मतब इसी से तो जन्म होता है इसका मतब ये कि इन सारे rules को ये सारी बातों को देखने के लिए source क्या है हम ये कहां से देखते हैं allow, disallow या ये कैल ये सारा का सारा source ये computation होती है ये सारा का सारा source क्या होता है computation होती है जिन में से PD पर हम क्या करते हैं PD पर मैंने लिखा नहीं PD को हम लोग यहां पर ignore करते हैं PD पर हम कोई भी काम नहीं करते हैं ठीक है नब PD पर हम कुछ नहीं करते हैं तो I hope you remember कि हम कैसे करते थे अच्छा हाँ तुशार मैं इसको record करना भूल गया हूँ लेकिन मैं इसको भी बाद में जब कर्चर्चा हो जाएगी तो मैं बोल दूँगा बाहर record है उसको कट करके डालने के लिए अब मुझे यह बताओ जब two company वाला था तो उसमें एक computation तो same यही बनेगी oh my god same जो यह वाली थी एक computation तो यह बनेगी और फिर उसी से defer tax भी आ जाएंगे तथा इसमें एक और भी computation बनती थी वो क्या थी? computation 2 जिसमें हम ना book profit पर, यह book profit भी tax की term है, यह book profit क्या accounts के book profit है? फड़ा फिट से बताओ यह accounts के book profit नहीं है यह भी हमारे tax के ही book profit है, इस पर कौन सा rate लगाओगे? мат का rate यह AMT का rate लगाओगे ठीके ना? उससे क्या निकल कराएगा? мат का tax निकल कराएगा, ठीके ना? और आप अपने regular tax में से, एक regular tax आपका आया था और एक आपका ही आया था, इन दोनों में से जो higher होगा इन दोनों में से जो higher होगा वो क्या कहलाएगा that is your current tax तो defer tax वहाँ निकालना सिखाया मैंने और मैंने कहा current tax हम इस तरह से calculate करते हैं ये बताना timing difference आप कहां से देखोगे mat वाली computation से देखोगे के regular वाली computation से देखोगे मैं भूल गया मेरे कोई चक्कर आ गया जो हम defer tax के लिए देखते हैं timing difference हम वो कहां से देखेंगे वो हमेशा इसी computation से देखना है वो इसमें से नहीं देखना है ये तो additional एक बनाई जाती है सिर्फ calculation के वास्ते कि हम इसको इस प्रकार से अपने पास काम करते हैं तो मैंने आपके साथ ये बात भी बताई मैंने एक पांचवी बात भी बताई कि exam में आपको इसकी presentation जब करनी है तो हमेशा आपको अपने पास पहले वो न अक्सर आपके पूछता है effect बताओ क्योंकि इस topic में जो सवाल बनते हैं वो effect पूछता है कि इसका effect क्या होगा तो हम इसके अंदर क्या बताएंगे हम एक तो transaction बताएंगे इस transaction को explain करेंगे कि ये क्या है बही क्या हुआ, allow हुआ, dislike हुआ तो ये हो गया हमारे पास remarks फिर हम बताएंगे कि ये nature क्या है what is nature of difference कि भई इससे हमारा TD पैदा हुआ या इससे हमारा PD पैदा हुआ फिर हम इसकी calculation करके दिखाएंगे और फिर इसका हम impact बताएंगे तो हमारे institute के सवालों में आपको ये proper इस प्रकार की presentation करनी होगी अगर मान लीजी आपसे सवाल पूछता है तो हम उसके अंदर अपने पास इस प्रकार से काम करेंगे यहां तक की बाते मैंने आपके साथ कल करी थी आज मैंने इसके अंदर कुछ और बाते भी करनी है तो अगर तयार है तो मुझे फटा-फट से बताइए अब गौतम कहरा, accounting profit and profit as per books में क्या difference होता है गौतम दोनों same ही होते हैं, ठीक है? दोनों same है लेकिन book profit का मतलब कुछ और है book profit as per tax calculate होता है आरन कहता है, matte और regular tax का difference हम DT में क्यों? नहीं adjust करते आरन, असल में book profit में timing differences नहीं होते इसलिए मैं इसको इसमें adjust नहीं करते हैं नमबर दो, एक और बात भी मैं कहना चाहता हूँ एक और भी institute की बात मुझे RN की बात से ध्यान आ गई छठा point कभी-कभी institute PBT दे देता है और taxable income दे देता है और no data for reasons of difference वो यह नहीं बताता कि इन दोनों में difference का reason क्या है तो मैंने आपको कहा ऐसा भी institute करता है तो आपको ऐसे में क्या करना चाहिए we should assume permanent difference as nil hence all difference किस कारण का होगा all difference will be timing difference जिस पर आप ultimately यही काम करेंगे defer tax की calculation करेंगे इस पर भी आप defer tax करेंगे अपने पास ठीक है हाँ अनिल मैं आज revise करा रहा हूँ ना अनिल कर रहा हूँ दुबारा क्यों बता रहा हूँ रिवाइस करा रहे हैं ना तो शशी यहां तक कि आप अपना वीडियो कट करके एक बार summary वीडियो मैंने बिच्चों को देना था मैंने आपको record करने से पहले भूल गया था तो आप उसको एक बार कट करके डाल देना आलमेष पर देना बार करें कि यहाँ प्रूपन यहाँ बैस्प्ट इस धिरना आप सफाते ने राविडियो का रहा है ने चीज़ दो कि महां पहले ने में जाए है ने मैं यहाँ जाए